Hi friends, today I am going to show how to make toolpath for bed design cutting. आज मैं दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम कोई भी bed design को काटने के लिए toolpath बनाते हैं। सबसे पहले हमें देखना पड़ेगा, at first we will check the size of the material. सबसे पहले हम मटेरियल का साइज चेक कर लेंगे। सपोज इधर मटेरियल का साइज है बहत्तर बाई इकतीस, ठीक है, seventy two by thirty one, width thirty one and height seventy two. तो ये हमारा साइज है। अभी जो डिजाइन को हम काटेंगे उस डिजाइन का साइज चेक कर लेंगे। इधर से डिजाइन के ऊपर डबल क्लिक करेंगे और डिजाइन आर एल एफ नाइन होना चाहिए। This time I will check the size of this design and design should be in R L F nine, relief nine. Now we go to model, then set size. Here we can see in select inches 72 width and height approximate 29.5. तो इधर जाके हम ArtCam के अंदर मॉडल के अंदर साइज में जाएंगे और उधर जाके इंची में साइज को सेट करके हम देख लेंगे बहत्तर बाई साढ़े उनतीस है इसका साइज। और एक महत्वपूर्ण बात है, इस डिजाइन को कटिंग करने के टाइम पे डिजाइन का जो रिजोल्यूशन है उसको हमें देखना पड़ेगा। कैसे देखेंगे? मॉडल, फिर एडजस्ट रिजोल्यूशन, इधर से हम रिजोल्यूशन देख पाएंगे। Before cutting we will check the exact resolution of this design. For checking we will go to model option, then adjust resolution. Here current resolution is the resolution of this design. Okay, now we will take new page in ArtCam. अभी हम डिजाइन कटिंग करने के लिए ArtCam के अंदर एक नया पेज लेंगे और page size should be as per material size. Here material size is 72 by 31. तो जो पेज हम लेंगे वो मटेरियल का साइज के हिसाब से लेंगे, ठीक है। तो इधर विड्थ लेंगे हम 31 और height 72. As per material size we put here height 72 and width 31. Now select unit as millimeter. Okay.
And resolution should be full resolution. अगर कोई डिजाइन हम कटिंग करेंगे तो पेज का जो रिजोल्यूशन लेंगे वो फुल रिजोल्यूशन में होगा। फिर हम इसको ओके कर देते हैं। Now we will press OK and we will go to window option, then select tile vertically. हम लोग टाइल वर्टिकली इसलिए करेंगे ताकि दोनों पेज का दोनों व्यू हम देख पाए। फिर हम डिजाइन को इसके अंदर इंपोर्ट करेंगे। Now we will import this design in this page. Go to relief option, relief option के अंदर जाएंगे, then import, import option पे क्लिक करके उस डिजाइन को सिलेक्ट करेंगे। Now select this design and open. अब इसको ओपन करेंगे। Design always should be alignment with right part, this side. Design जो है वो हर तरफ ये राइट साइड के साथ अलाइनमेंट में रहेगा, क्योंकि डिजाइन का इस साइड होगा डिजाइन का लेग, क्योंकि हम डिजाइन को 90 डिग्री एंगल में अभी घुमा देंगे। This time we will rotate with 90 degree, apply. तो ये 90 डिग्री एंगल में घूम गया। Now select this design and press F9। अभी इस डिजाइन को सिलेक्ट करने के बाद हम F9 press करेंगे। F9 press करने से डिजाइन के पेज के सेंटर में चले जाएंगे। If we press F9 function key, then this design should be go to center of this page. Now we set this page with right alignment. Now select this and press right arrow. Okay, now this is okay. तो पेज को हम राइट साइड के साथ अलाइनमेंट करके कीबोर्ड का जो राइट एरो है वो प्रेस करके सेट कर लिया। अभी हम जाएंगे साइज ऑप्शन में। Now we will go to size option and we set this design as 15 mm। तो हम 15 mm डेप्थ में डिजाइन को अभी सेट कर रहे हैं। अप्लाई, फिर पेस्ट। पेस्ट हो जाने के बाद हम इधर क्लोज कर देंगे इस ऑप्शन को। फिर इधर क्लिक करके हम देख लेंगे कि डिजाइन पेस्ट हुआ कि नहीं। After pasting we will go to this option, enable this option and see this 2D view. Okay, now select this outline and press Ctrl U for ungroup all.
Okay, तो इस ऑप्शन पे क्लिक करने से हम 2D में भी इसका व्यू देख पाएंगे। इसके बाद क्या करना है, इसको आउटलाइन को सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके अनग्रुप ऑल करेंगे। Okay, now again we disable this option. Okay, now inside so many lines also appear, but we do not select this, we select only this outside line. तो हम इसके अंदर बहुत सारे ऐसे लाइन देख पाएंगे, पर अनग्रुप ऑल करने के बाद हम खाली आउटसाइड वाला लाइन को सिलेक्ट कर देंगे। ठीक है, अभी हमें टूल पाथ बनाना पड़ेगा। टूल पाथ बनाने के लिए हम तीन टूल पाथ बनाएंगे। एक लाइन चेकिंग के लिए। लाइन चेकिंग करने का वजह क्या है, सपोज ये हमारा मटेरियल है, मटेरियल के अंदर डिजाइन सेट हुआ कि नहीं हुआ वो देखने के लिए हम ये लाइन चेकिंग वाला टूल पाथ सबसे पहले चलाएंगे। उसके बाद क्या करेंगे, डिजाइन का जो डेप्थ है वो जेड रैपिंग करके स्लाइसिंग करके हम मटेरियल को कम कर लेंगे डेप्थ। फिर जो बीट से हम फिनिशिंग देना चाहते हैं उस बॉल नोज को चला के हम फिनिशिंग करेंगे। Here we will use three types of tool path. First line checking, then Z roughing for slicing, then machining for 3D finish. Okay, so पहले आप देख लीजिए। Now you can see, first we will go to toolpath option. पहले हम टूल पाथ ऑप्शन में जाएंगे, फिर इस आउटलाइन को सिलेक्ट करके सेंटर अलोंग वेक्टर कर लेंगे। Now we select this outline and go to machine along vector. Okay, now finish depth we put here 1 mm. ये जगह पे हम 1 mm का स्टेप डाउन देंगे ताकि वुड के ऊपर खाली एक रेकी जैसा बन जाए ये टूल पाथ चलाने से, और हमें पता चले कि वुड का जो बेस है, जेड लेवल है, वो एक लेवल पे है कि नहीं, वुड का एक साइड में अप डाउन है कि नहीं, या जो डिजाइन हमने सेट किया वुड अगर थोड़ा टेढ़ा होगा तो डिजाइन जो मटेरियल है उसके बाहर तो नहीं जा रहा है, ये सब देखेंगे। We will do this for checking the base of the material Z0 is each and every where is equal or not, and another thing is the design is center on this material or go to outside of this material. We will check with this toolpath. Okay, अभी प्रोफाइल टूल में जाएंगे, प्रोफाइलिंग टूल में जाके हम बीट सिलेक्ट करेंगे। Now we will go to profiling tool and select 6 mm end mill.
Now go to edit option and step down here 1 mm. तो हम इधर क्या करेंगे फिर से दिखा देता हूँ। इधर एंड मिल लेके एडिट ऑप्शन में जाएंगे और स्टेप डाउन जो है एक एम एम कर देंगे और इधर फीड रेट रहेगा 120 and plunge rate 80। After giving step down as 1, we will give feed rate 120 and plunge rate should be 80. Now press O, OK, select. Now go to setup. Commonly 40 millimeter material we use for making bed, so here we put 40 millimeter. हम लोग ज़्यादातर 40 एम एम या 45 एम एम का डेप्थ में मटेरियल लेते हैं, तो जो डेप्थ का मटेरियल रहेगा वो इधर लिख के हम ओके कर देंगे। Now we will press on now option. Okay, now close. Now we can see this simulation. We will check with this simulate toolpath. हम कैसे हमारा बीट चलेगा ये देखने के लिए ये सिमुलेट toolpath पे क्लिक करेंगे एंड सिमुलेट toolpath करके प्ले कर देंगे। Now we will play this simulation. We can see the design is center of this material and base level is equal. Then after successfully completing this toolpath, we will start our Z roughing work. तो ये जब सक्सेसफुली हो जाएगा हमें पता चल जाएगा कि मटेरियल के ऊपर डिजाइन सही बैठा है कि नहीं और मटेरियल का जो जेड लेवल है वो इक्वल है कि नहीं। इसके बाद हम क्या करेंगे, जेड रफिंग करेंगे। Now we will go to Z roughing option. In here we can see 15 millimeter design depth. The design depth is 15 millimeter. So suppose we will finish this design with 4 millimeter. Then we will slicing this design with 5 millimeter step down. अगर हम 4 एम एम बॉल से इस डिजाइन को फिनिश करना चाहते हैं तो इधर हम क्या करेंगे, जेड रफिंग करने के टाइम 5 एम एम करके स्टेप डाउन देंगे और 15 एम एम में 5 5 10 एम एम जेड रफिंग होगा, बाकी 5 एम एम बचा रहेगा। When we put step down as 5 mm, then 2 time Z roughing slicing will do and another 5 mm designing are due for completing with ball nose with machining program. Okay, now for slicing we will select Z level roughing, then here selected vector. तो Z level roughing option पे जाके हम selected vector पे क्लिक कर देंगे। Now we will go to roughing tool. इधर roughing tool में जाके हम सिलेक्ट करेंगे 6 mm end mill.
Now go to edit option. अभी एडिट ऑप्शन में जाएंगे and step down here 5 mm. With 5 mm we will use step down program and two time Z roughing will do and another 5 mm will due for machining work. तो मैं अगर 5 एम एम स्टेप डाउन दूंगा तो 15 एम एम में पाँच पाँच दस एम एम जेड रैपिंग होगा और 5 एम एम बचा रहेगा, उसको लास्ट में जो बॉल नोज सिलेक्ट करके हम कटिंग करेंगे उससे फिनिशिंग हो जाएगा। Here also we will take feed rate 120 and plunge rate 80. Now press OK. Setup equal, so do not need to check anything here, just press OK. तो सेटअप एक ही रहेगा क्योंकि पहले हम टूल पाथ में जाके सेटअप यही दिया था। अभी हम जाके नाउ ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। Now we will press on now option. Here Z level roughing program is generating now. इधर स्लाइसिंग का जो प्रोग्राम है वो जनरेट हो रहा है, इसके लिए हमें थोड़ा टाइम देके वेट करना पड़ेगा और ये जो कंप्लीट हो जाएगा तब इसका भी सिमुलेशन हम दिखा देंगे। और जेड रैपिंग करने के टाइम पे हम 6 एम एम का एंड मिल यूज करेंगे, पर जब हम फिनिशिंग करेंगे उस टाइम हम टैपर बॉल नोज यूज करेंगे। थ्री डी का जो फिनिशिंग है वो बहुत बेहतर होता है। For Z roughing work we will we will use machining work for 3D finish. We always try to use taper ball nose, and taper ball nose should be select as per design detailing. Okay, अभी हम सिमुलेशन चेक करेंगे दूसरा ऑप्शन से। देखिए ये वाला जगह पे simulate tool path first. Now we will press on simulate tool path first and we will see the simulation result after Z roughing. तो जेड रैपिंग के बाद क्या होगा वो इधर देखेंगे। देखिए पहले बार ये चल गया, ये पहला कंप्लीट हो गया, फिर दूसरा वाला चल रहा है अभी। तो दो बार मशीन चलने के बाद ये रुक जाएगा। जेड रैपिंग करने का क्या जरूरत है? जेड रैपिंग करने से क्या है, मशीन के ऊपर प्रेशर कम पड़ेगा, बीट टूटने का चांस भी कम हो जाएगा। Why we should use Z roughing? Because if we use Z roughing work, then there have some secure security, no bit with broken directly use in this type of cutting program. And when we'll use Z roughing, we can see the roughing should be done like this, and we will see the material like this.
Okay, now we will go to 3D finishing option. This is machine relief. तो अभी हम 3D फिनिशिंग करने के लिए मशीन रिलीफ में जाएंगे और इधर जाके सिलेक्टेड वेक्टर करेंगे। Now we will go here and select selected vector, then we will check the machine shape Z. हम मशीन का जो शेप जेड है इधर 25 mm देंगे। We will put here value as 25 mm for shape Z. Now we select here 4 mm ball nose. I inform you, if you use uh, small size taper ball nose, then result and finishing should be better, but uh, for requirement of uh, time we will use commonly 4 mm ball nose. तो टाइम बचाने के लिए हम 4 mm का बॉल नोज यूज करेंगे bed design में, पर आप सिमुलेशन चेक करके समझ जाएंगे कितना mm टूल से बेहतर रिजल्ट होगा। पतला वाला बीट अगर यूज करना है तो आप देख लीजिएगा कि डिजाइन में डिटेलिंग ज़्यादा है या कम है। अगर ज़्यादा डिटेलिंग होगा, फूल पौधा होगा, इंसान होगा, भगवान का मूर्ति होगा, तो always use small taper ball nose. Okay, here we will use ball nose 4 mm. Now go to edit option and step down here as 0.5 mm. Feed rate should be 120 and plunge rate should be 80. तो इधर भी हम फीड रेट 120 देंगे और प्लांग रेट 80 देंगे। और मैं एक बात बोल रहा हूँ, मैं प्रैक्टिकली करके देख चुका हूँ, इससे बीट नहीं टूटेगा। आप लोग डायरेक्टली बॉल नोज को मत चलाइए, जेड ड्राफ्टिंग करके चलाइए, इसमें मशीन अच्छा रहेगा और बीट टूटने का चांस बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ओके, फिर नाउ ऑप्शन पे क्लिक। हाँ, बीट टूटने के बाद जब बोला तो एक बात सुन लीजिए, खाली वर्क स्पीड बढ़ाने से नहीं चलेगा, आपको स्पिंडल स्पीड बढ़ाना पड़ेगा पहले, और 2-3 लाइन चलने के बाद ही वर्क स्पीड बढ़ाइए। तो कम से कम 2-3 लाइन चलने के बाद ऐसे ऐसे चलेगा, उसके बाद आप फीड रेट को पह-, पहले मत बढ़ाइए, स्पिंडल स्पीड पहले बढ़ा लीजिए, फिर फीड रेट बढ़ाइए, ठीक है। और स्पिंडल स्पीड ज़्यादा नहीं, सपोज एस वन से लेकर एस नाइन तक है तो आप एस सिक्स या एस सेवन तक स्पिंडल स्पीड को बढ़ा के रखिए, फिर वर्क स्पीड 100 तक रखिए। जिनका मशीन में एन के वन जीरो फाइव है वो 100 का स्पीड में मशीन चलाइए, और जिनके पास रीच ऑटो या एनसी स्टूडियो है वो 15,000 का स्पीड में मशीन को चलाइए। Okay, now press close and we again we will check the simulation toolpath first. इधर से क्या होगा, चार एम एम बॉल से हमारा जो काटिंग हो रहा है, काटिंग में रिजल्ट कैसे आएगा इधर से हम समझ पाएंगे, देख पाएंगे।
If we see that the result should not good, then we will use small bit less than 4 mm. अगर हमने देखा कि इसमें रिजल्ट अच्छा नहीं आ रहा है सिमुलेशन पे, तो हम 4 mm से भी छोटा बॉल नोज यूज करके बेहतर रिजल्ट कर सकते हैं, ला सकते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं 4 एम एम बॉल नोज से इसका अच्छा फिनिशिंग आ रहा है, तो हमें कोई ज़रूरत नहीं है ज़्यादा छोटा बीड यूज करने की। ठीक है, you can see here with 4 mm ball nose we can get better result, so we will use here 4 mm ball nose. After checking this simulation, we will save this G code. First we will select this. पहले हम ऊपर वाला ये ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे, फिर ये वाला ऑप्शन में जाएंगे और इधर G code M M tab select रखेंगे। Commonly G code M M tab support all CNC machine, so we will first machine vector end mill for line checking, save, then we make new folder here and name like first tool path with 6 mm end mill. ये जो टूल पाथ कैसे सेव करते हैं ये दिखाने के लिए मैं ये दिखा रहा हूँ। जो लाइन चेकिंग करने वाला टूल पाथ होगा उसको ऐसे हम सेव करके रखेंगे। ओके, सेव। फिर दूसरा वाला कैसे लेंगे, we will press here and roughing should be second option, so press here, then save here second toolpath. Okay, then press here, इधर प्रेस करेंगे और लास्ट वाला होगा बॉल नोज से machine relief, save here last tool path. तो इस तरह से आप टूल पाथ को सेव करके काम कर सकते हैं। ओके।